वेलकम फ्रेंड्स, आज 2021 के रिपोर्ट मीन्स सूचकांक को ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ये एक डाटा है जिसे आसानी से याद करना थोड़ा कठिन होता है। आज इस वीडियो में हम इस पूरे डाटा को आसानी से याद करवा देंगे। चलिए देखते हैं। सतत विकास रिपोर्ट एच डी आर 2021, एक सौ तिरानवे देशों में स्वीडन प्रथम स्थान पर रहा और एक सौ बीसवां स्थान भारत का रहा। याद करने के लिए ऐसे कर लीजिए, सतत विकास के लिए जब तभी हो सकता है जब किसी कार्य को हम डन करें। डन मतलब संपूर्ण कंप्लीट कर दें। तो सतत विकास में प्रथम स्थान स्वीडन का हो जाएगा। और 120, एक से समझिएगा पहले, दो से समझिएगा दो और जीरो से समझिएगा जी, एक दो जीरो एक सौ बीस, पहले दो जी। अब इंडिया में क्या कहते हैं लोग, पहले कुछ रुपए दो जी, उसके बाद उससे मैं करके काम करके सतत विकास कर लूँगा। तो सतत विकास रिपोर्ट में एक सौ बीसवां रैंक आया है इंडिया का। ऐसे दिमाग में आसानी से याद रहेगा। मैं प्रयास करूंगा कि आपको सभी डाटा याद करवा दूं। चलिए देखते हैं विश्व शांति सूचकांक 2021, एक सौ तिरसठ देशों में आइसलैंड प्रथम स्थान पर रहा और एक सौ पैंतीसवां स्थान रहा भारत का। तो ऐसे याद रखिए, शांति और यहाँ है आइस, ठंडा, आइस मीन्स बर्फ समझिएगा आइसलैंड। और जहाँ ठंडक रहती है वहाँ शांति ज़्यादा रहता है, गर्मी ज़्यादा नहीं होती है, शांति ज़्यादा रहता है, दिमाग भी शांत रहता है लोगों का। लेकिन भारत में पहले क्या करते हैं लोग, तीन पाँच ज़्यादा करते हैं, पहले तीन पाँच ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से उनकी मानसिक शांति या कह लीजिए कि और भी कोई शांति, बाहरी शांति क्या हो जाती है, भंग हो जाती है। तो पहले तीन पाँच करते हैं, पहले से समझिए एक, तीन पाँच से समझिए कि तीन पाँच, एक सौ पैंतीसवां भारत का। आगे है एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक भारत का रिपोर्ट है 2020-21 का, मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है। अब देखिए कैसे, एनीमिया, एनी, एनीमी से कोई, मियाँ मी से समझिए कोई व्यक्ति है जिसकी शादी हो गई है, कोई मियाँ मुक्त हो गया, मुक्त मतलब यहाँ से चला गया, तो क्या होता है, फैमिली थोड़ा मज़ेदार में पड़ जाती है, मध्य में पड़ जाती है, फंस जाती है। तो एनीमिया मुक्त हो गया मतलब एनीमिया चला गया। तो एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पे है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021, 114 देशों में इंडोनेशिया प्रथम स्थान पर और चौदहवां रैंक भारत का है। अब गिविंग रिपोर्ट क्या होता है कि किसने, किस देश ने कितना ज़्यादा किसी को डोनेशन दिया, गिविंग किया, जिससे कि लोगों की सहायता हेल्प हो सके। तो गिविंग इंडेक्स 2021 में इंडोनेशिया प्रथम और चौदहवां भारत है। तो ऐसे समझिए, इंडोनेशिया से समझिए इंडो, इंडो ने इंडिया को फूटी कौड़ी न दिया। फूटी मतलब फोर्टी, फोर्टी मीन्स चौदह। तो इंडो ने इंडिया को फूटी कौड़ी न दिया तो इंडोनेशिया हो जाएगा प्रथम स्थान पर इंडो, और इंडिया हो जाएगा फूटी कौड़ी नहीं पाया मतलब फोर्टी, मतलब चौदहवें स्थान पर है फोर्टीन। आगे है ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021, स्विट्जरलैंड प्रथम स्थान पे और सड़सठवें स्थान पर भारत रहा। अब देखिए स्किल रिपोर्ट है। अब ऐसे याद रखिए कि स्किल जिसके पास होता है वो बहुत ही सबको प्रिय होता है, स्वीट होता है, सबको मीठा लगता है, क्योंकि जिसके पास स्किल है वो सबके लिए मीठा व्यक्ति रहता है, स्किल नहीं है तो थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो स्किल रिपोर्ट में स्वीट, स्वीट मीन्स मीठा, स्विट्जरलैंड प्रथम स्थान पे हो जाएगा। सड़सठवां रैंक है इंडिया का। अब देखिए सड़सठ, सड़सठ से समझिए कि सड़ा रह जाता है। इंडिया में क्या होता है, जब मशीनें आती हैं कोई स्किल सीखने के लिए टेक्नोलॉजी, तो उसको चला नहीं पाते हैं लोग और पड़ी रह जाती है और सड़ी। और इंडिया में इतने स्किल चतुर लोग हैं, इतने लोग हैं, युवा हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन उनको स्किल नहीं मिलने की वजह से यहाँ का स्किल रिपोर्ट सड़सठवा, मतलब युवा भी पड़ा रहा, मशीन भी सड़ा रहा, तो सड़सठ हो जाएगा ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2021 में इंडिया का स्थान। ऐसे आसानी से याद हो जाएगा, वैसे रियलिटी नहीं है, आपको रिलेट करेंगे तो आसानी से बातों को समझ पाएंगे और याद रहेगा। और आपको याद ही करना है जिससे कि आपको एग्जाम में नंबर मिल जाए, आप भी कुछ स्किल ले सकें। चलिए आगे देखते हैं प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2021। अब प्राइम मतलब नंबर वन सिटी की बात हो रही है, जिसमें है शेंजेन चीन, ये प्रथम स्थान पर है और बत्तीसवें स्थान पर भारत है नई दिल्ली, ये नई दिल्ली जो सिटी है। तो शेंजेन से समझिएगा सुख चैन, शेंजेन सुख चैन, और बत्तीस से समझिए बातें करते रहना। अब नंबर वन सिटी वही होगा जहां सुख चैन हो, तो शेंजेन नंबर वन सिटी वही होगा जहां सुख चैन हो, मतलब शेंजेन। और भारत तो सुख चैन की बातें करते रह जाता है, भारत की सिटी में दिल की बातें होती हैं और सुख चैन की बातें करते ही रह जाते हैं, तो दिल्ली हो जाएगा और बत्तीसवें बातें मतलब बत्तीसवें हो जाएगा, तो बत्तीसवें नंबर पर है भारत। आगे वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021, एक सौ उनचास देशों में फिनलैंड प्रथम स्थान पर और एक सौ उनतालीसवां स्थान है भारत का। याद कैसे रखेंगे कि फिन से फिनलैंड मतलब समझिए कि फैन, और हैप्पी वही रहेगा जिसके ज़्यादा फैन है, तो सबसे ज़्यादा फैन सबसे ज़्यादा हैप्पी, तो फैन मतलब फिनलैंड, तो फिनलैंड प्रथम स्थान पे हो गया और एक सौ उनतालीसवां स्थान भारत का है। अब शुरू के दो अंक देखे जाए तो तेरह है और लास्ट का नौ है, तो यहाँ पे क्या होता है भारत में तेरह नौ मेरा, नौ नौ में से नहीं, तेरह नौ, तेरह से समझिएगा तेरह और नौ से समझिएगा कि नौ, तेरह नौ मतलब कोई फ्रेंड नहीं है, तेरह नो कोई फ्रेंड नहीं है तो क्या होगा, हैप्पीनेस कम हो जाएगी। तो तेरह नौ मतलब एक सौ उनतालीस स्थान है भारत का। तो महिला कारोबार कानून रिपोर्ट 2021, महिला कारोबार कानून रिपोर्ट 2021, 190 देशों में बेल्जियम प्रथम स्थान पर और 123वां स्थान है इंडिया का। अब देखिए यहाँ पे है महिला कारोबार और कानून, बिजनेस एंड लॉ रिपोर्ट्स। तो बिजनेस एंड लॉ में कौन आगे है, बेल्जियम। बेल्जियम मतलब जो वेल हो, अच्छा हो, वही तो महिलाओं के लिए कारोबार और बढ़िया कानून दे सकता है। बेल्जियम, बेल तो जो अच्छा है वो महिलाओं के लिए बिजनेस बढ़िया दे रहा है और कानून भी बढ़िया दे रहा है। यहाँ से याद रहेगा आपको कि बेल्जियम अच्छा था इसलिए कारोबार और कानून बढ़िया महिलाओं के लिए बना रहा था। लेकिन भारत का क्या स्थिति है, एक सौ तेईस, वन टू थ्री, एक दो तीन, एक सौ तेईस। भारत कहता है वन टू थ्री मतलब आज कर देंगे, कल कर देंगे, परसों कर देंगे, और महिलाओं को न बढ़िया बिजनेस मिल पा रहा है, न बढ़िया उनके लिए कोई कानून बन पा रहा है। वन टू थ्री मतलब एक आज कल परसों बीत जा रहे हैं बरसों, ऐसे याद रख लीजिएगा। आगे है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021, एक सौ चौरासी देशों की रिपोर्ट में सिंगापुर प्रथम स्थान पर और एक सौ इक्कीसवां स्थान है भारत का। तो ऐसे याद रखेंगे, सिंगा, सिंग इज किंग, और जब है किंग तो क्या आर्थिक स्वतंत्रता होगी कि नहीं, तो सिंग इज किंग, और किंग है तो आर्थिक स्वतंत्रता होगी। तो सिंगापुर आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में प्रथम स्थान पर। अब इंडिया में क्या होता है, वन टू वन लोग एक के बाद एक लोग आर्थिक स्वतंत्र हो पाते हैं, सभी लोग स्वतंत्र नहीं हो पाते हैं, प्रथम स्थान पे नहीं आ पाते हैं। वन टू वन मतलब एक सौ इक्कीस, तो वन टू वन आर्थिक स्वतंत्रता पाते हैं तो एक सौ इक्कीसवां स्थान हो जाएगा भारत का। आगे है एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक 2021, 11 देशों में सिंगापुर प्रथम स्थान पर और दसवां स्थान रहा भारत का। अब देखिए व्यक्तिगत स्वास्थ्य की बात हो रही है तो सिंग इज किंग, अब किंग है तो उसका पर्सनल जो हेल्थ होगा, व्यक्तिगत स्वास्थ्य होगा, बढ़िया होगा, क्योंकि किंग है भाई, पैसे ज़्यादा हैं। लेकिन दस, दस है भारत का है, मतलब भारत की दशा खराब है तो क्या होगा, दसवां स्थान आ जाएगा। भाई ये किंग तो है नहीं, तो दसवां स्थान, दशा खराब, दसवां स्थान। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021, 138 देशों में अमेरिका प्रथम स्थान पर और चौथा स्थान भारत का रहा।
अब देखिए global fire power index, fire power, America किसी देश पे भी फायर कर देता है क्योंकि सुपर पावर है, तो फायर पावर इंडेक्स में प्रथम स्थान अमेरिका का ही होगा और चौथा भारत का। अब फोर, फोर से समझिए बी फोर, पीछे पीछे फायर करता है। आज देख लीजिए पाकिस्तान जब फायर कर देता है उसके बाद ही इंडिया फायर करता है, मतलब पहले नहीं फायर करेगा। तो बिफोर फायर, तो फायर पावर इंडेक्स में बिफोर मतलब फोर, चार, चौथे स्थान पर भारत हो जाएगा। दोस्तों ये तरीका मैंने इसलिए अपनाया है ताकि आपको मेमोरी में काफ़ी समय तक ये जो डाटा है सेव रहे, बाकी कोई तरीका नहीं है। अगर डिटेल जानना है तो आप गूगल का सहारा ले सकते हैं या अगली वीडियो में मैं इसका पूरा डिटेल दे दूंगा किस संस्था ने ये रिपोर्ट तैयार किया है और बाकी इससे संबंधित सभी जानकारियों को मैं इसमें इंक्लूड कर दूंगा। फिलहाल आज अभी आपके एग्जाम की बात है, आप डाटा जितना रट लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। चलिए देखते हैं कोविड नाइन्टीन रिस्पांस इंडेक्स 2021, अंठानवे देशों में न्यूजीलैंड प्रथम स्थान पर रहा और छियासी स्थान पर रहा भारत। ये response COVID nineteen response, better response किसका, न्यूजीलैंड का रहा। अब देखिए न्यूजी, समझिए कि कोविड नाइन्टीन का जिसके पास ज़्यादा न्यूज़ होगा, ज़्यादा संपूर्ण जानकारी होगी, वो क्या होगा, उसका बेटर रिस्पांस होगा कोविड नाइन्टीन को लेकर के। तो जिसके पास ज़्यादा न्यूज़ होगा मीन्स न्यूजीलैंड समझ लीजिए। और भारत पे क्या है, आज भी छायासी, छायासी कोविड नाइन्टीन लगा हुआ है, जिसकी वजह से भारत परेशान है। छियासी लगा हुआ है मतलब छियासीवां स्थान हो जाएगा भारत का। आगे क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021, अब देखिए 1000 यूनिवर्सिटी की ये रैंकिंग की गई, बेस्ट रैंकिंग में आया है मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान एमआईटी यूएसए का, और एक सौ बहत्तरवां रैंक आया है भारत का आईआईटी मुंबई का। अब देखिए कैसे याद रखेंगे, मैसाचुसेट्स में है हमेशा चॉइस किया जाए जिसको, मैसाचुसेट्स हमेशा चॉइस जिसका हो, मेसा से हमेशा और चुसे, चुसे से समझिए चॉइस, जिसकी चॉइस हो, जिस यूनिवर्सिटी की हमेशा चॉइस हो वह नंबर वन ही होगा। और देखिए भारत का एक सौ बहत्तर, बहत्तर मतलब सौ बेटर, सौ बहत्तर, सौ बहत्तर, तो सौ बहत्तर कौन है, IIT Mumbai, Mumbai best Bombay, best Bombay. तो आईआईटी मुंबई जो है यहाँ का एक सौ बहत्तरवां रैंक हासिल किया है। सौ बहत्तर मतलब एक सौ बहत्तर, बहत्तर। हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2021, अब ये रिच पीपुल्स की ये एक सूचकांक है, रिपोर्ट है।
अड़सठ देशों में 3228 अमीर व्यक्तियों में, अरबपतियों में ये रिपोर्ट जाहिर किया गया, जिसमें टेस्ला के प्रमुख जो एलन मस्क हैं प्रथम स्थान पर हैं और इंडिया के जो मुकेश अंबानी हैं आठवें स्थान पर रहे। याद कैसे रखेंगे कि अभी कोरोना का टाइम चल रहा है, कोरोना के टाइम में मास्क ज़्यादा लोग बेच रहे हैं और बहुत तेज़ी से बिक रहा है, तो मास्क बेचने वाला आज क्या है, सबसे अमीर है। तो एलन मस्क हो जाएंगे सबसे टॉप रिचेस्ट पर्सन में। और मुकेश अंबानी, अंबानी आठ, आठ में भी अ है और अंबानी में भी आठ है। मुकेश अंबानी, अंबानी को मुक्के लगे और आठवें नंबर पे चले आए मुकेश अंबानी आठ, चली गई इनकी ठाट। आगे देखते हैं इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स रेसिलियंस IER 2021। जर्मनी इस रिपोर्ट में इस सूचकांक प्रथम स्थान पर है और दूसरे स्थान पर है भारत। अब इकोनॉमिक रेसिलियंस क्या होता है? रेसिलियंस मीन्स होता है लचीला, किसी चीज़ को खींच के छोड़ दें फिर वो अपनी स्थिति में आ जाए। लेकिन यहाँ इकोनॉमिक रेसिलियंस की बात हो रही है, तो इकोनॉमिक यानी गिरा लेकिन फिर अपनी अवस्था में चला गया। कोविड नाइन्टीन के कारण कई देशों की इकोनॉमिक गिरी थी, लेकिन फिर वापस देखिए प्रथम स्थान पर रहा उसमें लिस्ट में जर्मनी। और लेकिन भारत टूटा रह गया, भारत टूटा रह गया। तो ऐसे समझिए जिसके पास ज़्यादा मनी है वही तो अपनी इकोनॉमिक को फिर वापस ला सकता है, ला दिया। लेकिन भारत क्या है, आज भी उसकी वजह से टूटा हुआ है, मतलब टू हो जाएगा, टू दूसरे स्थान पर इंडिया है और जर्मनी जिसके पास है मनी प्रथम स्थान पर हो जाएगा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021, 110 देशों में जापान का स्थान प्रथम रहा और 85 स्थान पर भारत रहा। अब इसे याद कैसे, पासपोर्ट, यहाँ पे पासपोर्ट पकड़िएगा, जापान में है, जापान से समझिए यान, जा यान। अब यान से जाना है तो पासपोर्ट तो बनवाना पड़ेगा, जिसको यान से जिस देश को जाना हो वो प्रथम पर रहेगा पासपोर्ट इंडेक्स में। तो जा यान, जापान पासपोर्ट इंडेक्स में हेलन पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में सबसे फर्स्ट रैंकिंग पर है और 2020 में भी ये फर्स्ट रैंकिंग पर ही था। और पचासी, पचासी भारत का है, तो आज पचासी झटके लग रहे हैं भारत को कोविड की वजह से, जिसकी वजह से वो क्या कर रहा है, पासपोर्ट थोड़ा कम बना रहा है। ऐसे याद रख लेंगे कि कम पासपोर्ट बनवा रहा है तो पचासी झटके लगने की वजह से लगे पचासी झटके तेरे अंग है नशीले रंग, रंग है नशीले। तो ऐसे याद रख लीजिएगा, याद हो जाएगा। पचासीवां नंबर भारत का है। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021, 10 देशों में मोजाम्बिक प्रथम स्थान पर रहा और सातवें स्थान पर भारत रहा। अब ऐसे याद कर लीजिए, जलवायु जोखिम की बात हो रही है, मोजाम्बिक में है जाम्बिक, मतलब समझ लीजिए कि जल जमाव, जल जमाव, और सेवन सात से याद रखिए सेवन, तो जल जमाव जहाँ भी होगा वहाँ की जलवायु थोड़ा सा खराब होगी, जोखिम होगा, जल भी खराब होगा और वायु भी खराब होगी, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा जल जमाव की वजह से गंदगी ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से वहाँ पे वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण तो हो ही रहा है। तो जल वायु जोखिम ऐसे समझिएगा, तो जलवायु जोखिम सबसे ज़्यादा वहाँ रहेगा जहाँ जल जमाव रहेगा, मतलब मोजाम्बिक, जाम्बिक जल जमाव, जाम्बिक, तो मोजाम्बिक में प्रथम स्थान पर है जलवायु जोखिम में, और सातवां भारत का है। तो सात से समझिए सेवन। अब भारत क्या कर रहा है, जल का सेव कर रहा है, सेविंग कर रहा है, बचत कर रहा है, तो सेवन सातवां स्थान हो जाएगा, सेव कर रहा है तो भारत का, और खुद को भी सेव कर रहा है आज भारत, तो सातवां स्थान हो जाए जलवायु और खुद को सेव कर रहा है, तो सातवां स्थान भारत का हो जाएगा। ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2021, अमेरिका प्रथम स्थान पर रहा और दसवें स्थान पर रहा भारत। अभी ये बात हो रही है साइबर सिक्योरिटी की, ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी। अमेरिका से समझिएगा कि अमीर लोग, अमीर लोग क्या कर रहे हैं, साइबर क्राइम ज़्यादा होने की वजह से साइबर सिक्योरिटी ज़्यादा रख रहे हैं, क्योंकि उनके पास ज़्यादा पैसा है। लेकिन भारत क्या है, इसकी दशा पहले से ख़राब है, तो ये साइबर सिक्योरिटी कहाँ रखे। आज भी भारत में साइबर सिक्योरिटी की जो स्थिति है थोड़ा सा गड़बड़ है, दशा खराब है उसकी, तो दसवां स्थान हो जाएगा साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 में भारत का। और अमीर लोग ज़्यादा करते हैं साइबर सिक्योरिटी, तो अमेरिका का प्रथम स्थान हो जाएगा। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021, चौंसठ देशों में स्विट्जरलैंड फर्स्ट रहा और तिरालीसवां स्थान रहा भारत का। अब ऐसे समझिए, स्वीट मतलब फिट, स्वीट मतलब फिट, तो जो सबसे फिट रहेगा, स्वीट रहेगा, वही तो प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में सबसे नंबर वन रहेगा। तो फिट मतलब स्विट्जरलैंड, फिट स्वीट स्विट्जरलैंड। अब तिरालीसवें स्थान पर भारत का है, तो तिरालीस मतलब समझिएगा कि तरा गया, तिरालीस तरा गया प्रतिस्पर्धा में, थोड़ा कमतर हो गया, कमतर मतलब तरालीस, तो तिरालीसवां स्थान भारत का हो जाएगा। आगे है तीसरा एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21, ये इंडिया का एक इंडेक्स रिपोर्ट तैयार किया गया है, जिस नीति आयोग ने इस रिपोर्ट को दिया है। केरल प्रथम स्थान पर रहा इसमें और बिहार अंतिम स्थान पर रहा। और केंद्र शासित प्रदेशों में देखा जाए तो चंडीगढ़ प्रथम स्थान पर रहा। अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल crazy analysis trick पर जाकर के आप विजिट कर सकते हैं। और आने वाली वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।